हेलो दोस्तों, UPSSSCcclasses में आप लोगों का स्वागत है। मित्रों, आज मैं कृषि अभियंत्रण से महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आया हूं। आप लोग पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए और जो भी इसमें महत्वपूर्ण प्रश्न है उसको आप जान लीजिए। ये सारे प्रश्न ऑब्जेक्टिव टाइप हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर फर्स्ट है कि मिट्टी के मटके का प्रतीक चिन्ह किससे संबंधित है? तो आप लोग बताइए। ऑप्शन ए है पर्यावरण संरक्षण से, बी है मृदा संरक्षण से, सी है खनिज संरक्षण से और डी है जल संरक्षण से। तो मिट्टी के मटके का प्रतीक चिन्ह मित्रों पर्यावरण संरक्षण से है। आप लोग बिल्कुल याद कर लीजिए, कंफ्यूजन मत होइएगा कि मृदा संरक्षण है, पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है। प्रश्न नंबर टू बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि बर्मी कल्चर से संबंधित बर्म कौन सा है? ऑप्शन ए है फीता क्रीम, बी है सिल्क क्रीम, सी है धागा क्रीम और डी है केचुआ भूम क्रीम। तो इसका राइट आंसर होगा मित्रों डी, केचुआ भूम क्रीम। केचुआ किसान का मित्र भी कहा गया है मित्रों, किसान का मित्र केचुआ। ये किस तरीके का मित्र होता है तो इसको भी मैं बता देता हूं। ये क्या करता है कि भूमि में छोटे छोटे छिद्र बना के रहते हैं और ये खाते भी मिट्टी हैं और निकालते भी मिट्टी हैं, जिससे क्या होता है कि मिट्टी की उर्वरता बढ़ती है, इसलिए ये किसान के मित्र कहलाते हैं। चलिए प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत में बनने वाला प्रथम ट्रैक्टर था। ऑप्शन में है आइसर, महिंद्रा, एस्कॉर्ट, फोर्ड। तो भारत में बनने वाला प्रथम ट्रैक्टर मित्रों आइसर था। और आइसर कौन सा कंपनी बना रही है? टैफे। ये आपका चेन्नई में इसका वो है मित्रों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रश्न नंबर चार है मित्रों कि बायोगैस का मुख्य अवयव निम्न में से कौन सा है? तो बायोगैस का मुख्य अवयव है मीथेन मित्रों। मीथेन एक ज्वलनशील गैस है और ये ज्वलनशील होने के कारण इसका जो है घरों में उपयोग किया जाता है खाना पकाने के लिए। बायोगैस में मित्रों मुख्य रूप से मीथेन पचपन प्रतिशत प्राप्त होता है और 45 प्रतिशत आपका CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होता है। तो आप लोग बायोगैस के बारे में भी जान लीजिए कि कौन सी गैसें प्राप्त होती हैं। दो गैसें मिलती हैं, आपका मीथेन पचपन प्रतिशत जो सबसे ज्यादा मिलता है, पैंतालीस परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड।
प्रश्न नंबर पांच है मित्रों कि कृषि योग्य भूमि को उखाड़ना और पलटना कहलाता है, तो ये प्राथमिक भूपरिष्करण कहलाता है मित्रों। प्राथमिक भूपरिष्करण क्या होता है मित्रों कि बीज बोने के लिए बीज सैया तैयार करने तक जितनी कार्रवाई पहले करते हैं हम उसे भूपरिष्करण प्राथमिक कहलाते हैं। इसके बाद की जो कार्रवाई होती है वो द्वितीयक भूपरिष्करण कहलाते हैं। तो प्राथमिक भूपरिष्करण के अंतर्गत जो इक्विपमेंट आते हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण है मित्रों देसी हल, बहुत पुराना है, नाम भी बहुत पुराना है। दूसरा है डिस्क, डिस्क हल हैरो, डिस्क हल हैरो भी है और एमबी प्लाउ भी है, एमबी प्लाउ। तो आप लोग इन इक्विपमेंट को भी याद रखिएगा क्योंकि परीक्षा में कभी-कभी पूछे जाते हैं। प्रश्न नंबर छह, ऐसे उपकरण जो एकल बंद द्वारा खींचे व चलाए जा सकते हैं उन्हें कहते हैं। तो एकल बिंदु मतलब एक जगह ज्वाइंट करके और उसको खींचते हैं तो घिसीटने वाले उपकरण होते हैं, आपको पता है। जैसे मान लीजिए थ्री पॉइंट लिंकेज एक होता है हाइड्रोलिक, वो क्या करता है, वो उपकरण को पूरा ऊपर उठा लेता है। खींचने वाले जैसे हो गया मित्रों ट्रॉली, बहुत महत्वपूर्ण उदाहरण है ट्रॉली। ट्रैक्टर में क्या होता है, ट्राली को फंसाकर खींचते हैं, एक गुल्ला रहता है उससे खाली इसको ज्वाइंट कर दिया जाता है, यानी एकल बंद, एक बंद द्वारा उसमें बांध दिया जाता है और ट्राली को खींचते ले जाता है। तो ऐसे उपकरण क्या कहते हैं, घिसटने वाले, क्योंकि वो नीचे चल के जाता है। चलिए प्रश्न नंबर सात देखते हैं। हल का वह भाग जो मिट्टी में घुसकर समतल क्षैतिज दिशा में मिट्टी काटता है वो क्या कहलाता है? तो उसका नाम है मित्रों कोल्टर। कोल्टर का कार्य है कि ये मिट्टी में घुसकर मिट्टी को काटता है और पीछे की ओर कोड़ की दीवार को साफ करता रहता है, कोड़ की दीवार को भी साफ करता रहता है। और इसका प्रयोग, कोल्टर का प्रयोग मित्रों उस जगह करते हैं, उस जगह जुताई में करते हैं जहां पर घास ज्यादा हो। घास वाले भूमियों में जुताई करने के लिए कोल्टर जो है बहुत मुख्य कार्य करता है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। दोस्तों आप लोगों को अगर मेरा प्रयास अच्छा लग रहा हो तो कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स किया कीजिए और अपने मित्रों को भी शेयर कर दीजिए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए बिल्कुल। चलिए प्रश्न नंबर आठ देखते हैं कि एमबी हल की फाल निम्न की बनी होती है। तो एमबी एमबी जो हल होता है मित्रों, एमबी प्लाउ होता है, उसका फाल जो है ठंडे किए गए ढलवा लोहे की बनी होती है। ठंडा किया हुआ ध्रुत सिर्फ ढलवा लोहा होता है, उसका बनाया जाता है, काफी हार्ड होता है।
प्रश्न नंबर नौ है कि स्लेट के आकार का ढलवा हल प्रयोग किया जाता है। तो इसका ऑप्शन है घास युक्त भूमि में, क्षारीय भूमि में, चिपकने वाली भूमि में, उपयुक्त सभी में। तो स्लेट आकार के जो हल होते हैं, ढलवा लोहे होते, ढलवा हल होता है मित्रों, वो चिपकने वाली भूमियों में प्रयोग किए जाते हैं। क्यों? क्योंकि चिपकने वाली भूमि जो जो होता है, हल से ज़्यादा चिपकते हैं और ये स्लेट के आकार का होता है, इसलिए मिट्टी इसमें चिपकता नहीं। तो चिपकता नहीं है तो खिंचाव भी नहीं बढ़ता है, इसलिए इसे चिपकने वाली भूमियों में प्रयोग करते हैं। जो स्लेट आकार के हल होते हैं, उनको जो है चिकनी भूमियों में या चिपकने वाली भूमि में प्रयोग करते हैं जुताई के लिए। प्रश्न नंबर दस है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा जल प्रशीतित इंजन का भाग है? जल प्रशीतित मतलब कि इंजन को ठंडा करने के लिए कौन सा भाग इंजन में प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर है रेडिएटर। इंजन में रेडिएटर का ही प्रयोग किया जाता है इंजन को ठंडा करने के लिए। तो ये रहे मित्रों आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा और अपने मित्रों के साथ शेयर भी करिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।